Good morning students. Welcome to our online classes conducted by GYAN DEEP PUBLIC SCHOOL for class 3. Today we are going to read chapter 3 that is Cinderella. Cinderella एक बहुत ही इंटरेस्टिंग स्टोरी है जिसको आज हम लोग पढ़ेंगे। तो स्टार्ट करते हैं स्टोरी को। Cinderella was a beautiful small girl. Cinderella एक खूबसूरत छोटी लड़की थी। After her mother's death her father remarried. उसकी माँ के डेथ के बाद उसके पिता ने दूसरी शादी कर ली। Her step mother hated her. उसकी सौतेली माँ उससे नफरत करती थी। She treated her as a servant. और वो उससे नौकरों की तरह व्यवहार करती थी। Her step sisters spend their time on buying pretty new clothes and going to parties. उसकी सौतेली बहनें अपना सारा समय नए नए कपड़े खरीदने और पार्टियों में जाने में ही व्यर्थ करती थी। However they gave old ragged clothes to Cinderella to wear and made her do all the hard work at home. कभी कभी वे अपने पुराने फटे कपड़े Cinderella को पहनने को दे देती थी और घर के सारे काम उससे करवाती थी। They were selfish and unkind. वे स्वार्थी और निर्मम थी। Cinderella in her old clothes looked sweeter and prettier than her step sisters. Cinderella उन पुराने कपड़ों में भी अपनी सौतेली बहनों से ज़्यादा प्यारी और सुंदर दिखती थी। One day there was a grand royal ball at the king's palace approached. एक दिन राजा के महल में एक बहुत बड़े शाही नृत्य की घोषणा हुई। The two step sister put on their finest cloth and jewellery and went out, leaving behind Cinderella to do daily chores. दोनों सौतेली बहनों ने सुंदर सुंदर कपड़े और ज्वेलरी पहनी और Cinderella को घर के बचे जो जितने भी काम थे उसको करने के लिए उन्हें उसे घर पे छोड़ दिया। I wish I could go to the ball too, thought Cinderella as she swept the big fireplace of cinders. Cinderella अंगीठी की एक बड़ा सा अंगीठी जिसपे मतलब जिसको चूल्हा कह सकते हैं, है ना, तो Cinderella एक अंगीठी के बड़े से राख के ढेर को बहारते हुए सोच रही थी कि काश मैं भी उस शाही नृत्य में जा सकती। When her work was over, she stood sadly at the door. She almost cried bitterly. जब उसने अपना काम समाप्त कर लिया तब वह डोर के पास, दरवाजे के पास उदास होकर खड़ी हो गई और लगभग फूट फूट कर रोने लगी। Don't cry my child, said a gentle voice. I am fairy godmother. I will get you ready for the royal ball.
तभी एक मधुर सी आवाज़ आई कि मेरे बच्चे रो मत, डोंट क्राई, मैं परी माँ हूँ और मैं तुम्हें शाही नृत्य के लिए तैयार कर दूँगी। Now stop crying and do as I say. अब रोना बंद करो और जैसा मैं कहती हूँ वैसा करो। Fetch me the biggest pumpkin from your garden and six white rice from your kitchen. जल्दी से मुझे अपने गार्डन से एक बड़ा सा कद्दू और अपने किचन से छः चावल के दाने लाकर दो। I will, said Cinderella while rushing off. अभी लाती हूँ, यह कहकर Cinderella भागी। Soon she got back with what the fairy has asked for. और जल्दी ही परी ने जो भी कहा था वह सब लेकर वह आ गई। The godmother fairy waved her magic wand. तब परी माँ ने अपने जादुई दंड को घुमाया। In a flash the pumpkin turned into a magnificent golden coach and the rice turned into white gleaming horses to pull the coach. और एक चमक के साथ वो बड़ा सा कद्दू एक बहुत बड़े सुनहरे बग्घी में बदल गया और जो चावल के दाने थे वो भी चमचमाते उजले घोड़ों के रूप में बदल गए जो उस बग्घी को खींच रहे थे। Looking down at Cinderella's old ragged clothes, the fairy waved her magic wand again, and the next moment Cinderella was in a lovely white ball gown trimmed with blue silk ribbons. Cinderella के फटे पुराने कपड़ों की तरफ देखकर परी माँ ने फिर से वो अपना जादुई दंड घुमाया और अगले ही पल Cinderella एक सुंदर से प्यारे से वाइट बॉल गाउन में जो नृत्य के लिए पहनी जाती है वैसे गाउन में वो तैयार हो गई, जो ब्लू कलर के सिल्क रिबन से सजाया हुआ था। There was jewels in her hair and on her feet were dainty glass dancing slippers. उसके बालों में भी सुंदर सुंदर ज्वेलरियाज ज्वेलरीज लगी थी जिससे उसके बाल सजे हुए थे और उसके पैरों में भी चमचमाते सुनहरे ग्लास के डांसिंग स्लीपर मतलब जूतियां थी। Now off you go, said the fairy godmother smiling. तब परी माँ ने मुस्कुराते हुए कहा, अब तुम जा सकती हो। Just remember one thing, the magic only last last until midnight. बस एक चीज़ याद रखना कि यह जादू केवल मिडनाइट तक ही काम करेगा, मतलब रात के बीच में, मतलब जब बारह बजते हैं। You must come here before the clock strike twelve. जब घड़ी बारह बजाए उससे पहले तुम्हें यहाँ आ जाना होगा।
At the ball in the palace everyone was attracted by the beauty of Cinderella. महल के शाही नृत्य में सभी लोग Cinderella की सुंदरता से आकर्षित हो रहे थे। The prince thought she was the loveliest he had ever seen. और वहाँ का जो प्रिंस था, जो राजकुमार था, वो सोच रहा था कि मैंने आज तक इससे प्यारी लड़की नहीं देखी। May I have the honour of dancing with you, he asked bowing low. तब उस राजकुमार ने झुककर Cinderella से कहा, क्या मैं तुम्हारे साथ डांस कर सकता हूँ? All the other girls were jealous of the mysterious stranger. और वहाँ जो भी सारी लड़कियाँ थी वो सब इस अजनबी लड़की यानी Cinderella को देखकर ईर्ष्या कर रही थी, उनसे जलन हो रही थी। Cinderella danced with the prince all evening. Cinderella sorry Cinderella सारी रात प्रिंस के साथ डांस करती रही। इन द मीन टाइम, जब मध्य रात्रि हुई यानी मिड नाइट हुई, the clock struck twelve of midnight और घड़ी ने बारह बजाए। तब I must leave quickly, she said to herself and ran from the ballroom. तब उसने अपने आप से कहा, मुझे जल्दी ही यहाँ से जाना होगा, और वह नृत्यशाला से, जल्दी ही नृत्यशाला से बाहर की तरफ दौड़ पड़ी। Wait, cried the prince, please tell me your name. तभी प्रिंस बोला, रुको रुको, मुझे अपना नाम तो बताओ। But Cinderella did not stop. लेकिन Cinderella रुकी नहीं। In her hurry she lost one of her glass slippers on the steps. और जल्दी जल्दी में वह अपने पैरों की जो एक जूती थी वो वहीं पे भूल गई। She took her coach and rushed off to her house. और वह अपने बग्घी में बैठी और अपने घर के लिए भागी। The prince found the lost glass slipper on the steps. और जो उसकी जूती वो वहाँ छूट गई थी वो उस प्रिंस को मिल गया। Next morning he set out in search of the beautiful girl who had stolen his heart. अगली सुबह वह उस सुंदर लड़की की खोज में निकल पड़ा जिसने उसका दिल चुरा लिया था। He said, the girl whose foot will fit this slipper shall be my wife. और उसने कहा कि जिस लड़की के पैरों में यह जूती फिट आएगी वही मेरी वाइफ बनेगी। Now every young girl in the town wanted to try on the slipper. और अब जितनी भी लड़कियाँ थी शहर की वो सारी उस स्लीपर को ट्राई करना चाहती थी ताकि वो उसके पैरों में फिट आ जाए। But it fitted no one. लेकिन वो किसी के पैरों में फिट नहीं आई क्योंकि वो तो उसकी थी ही नहीं, वो तो Cinderella की थी।
At last prince came to Cinderella's house. अंत में प्रिंस Cinderella के घर आया। The step sisters eagerly tried the glass slippers. और Cinderella की जो सौतेली बहनें थे वे आतुरता से उस जूती को ट्राई करना चाह रही थी और उसने किया भी, but it was of no use, लेकिन सब व्यर्थ। Their feet were too big and clumsy. लेकिन उसके उन दोनों सॉरी Cinderella की इन दोनों सौतेली बहनों के पैर बहुत बड़े और बेढंगे थे। When Cinderella was asked to try, her sister laughed in disbelief. जब Cinderella ने भी जूती ट्राई करने को पूछा तब उसकी बहनें अविश्वास से हंसने लगी। उन, उन्हें भरोसा ही नहीं हुआ कि यह भी जूती ट्राई करेगी क्योंकि ये तो वहां गई ही नहीं थी। She stepped into the slipper with ease. परंतु Cinderella ने आसानी से सॉरी Cinderella के पैर आसानी से उस जूती में आ गए, वो फिट हो गए। Her step sisters stood open mouthed and then she drew the matching slipper from her pocket. और यह देखकर उनकी सौतेली बहनों का मुंह खुला का खुला रह गया। तब Cinderella ने अपने पॉकेट से उस जूती की मैचिंग जो उसके पास एक थी वह निकाल ली। Yes, cried the prince, it's you, oh beautiful girl who danced with me, you will be my wife. तब प्रिंस बोला, हाँ ये तुम ही हो, तुम ही हो वो ब्यूटीफुल गर्ल जिसने मेरे साथ डांस किया था, अब तुम ही मेरी वाइफ बनोगी। Now fairy godmother appeared and waving her magic wand, she dressed Cinderella's home to the royal palace. परी माँ फिर से वहां उपस्थित हुई और उन्होंने अपना मैजिक वॉन्ड यानी कि अपना जादुई दंड फिर से घुमाया और Cinderella के घर को एक शाही महल में बदल दिया। Cinderella and her prince were married at an impressive wedding. Cinderella और प्रिंस की शादी बहुत ही धूमधाम से हुई। Kings and queens from many lands attended the occasion. और इस समारोह में भाग लेने के लिए कई देशों के राजा और रानी भी आए थे। Cinderella's stepsister now agreed that she was the most beautiful bride they had ever seen. Cinderella की सौतेली बहनों ने भी अब यह मान लिया कि Cinderella दुनिया की सबसे खूबसूरत ब्राइड है। And Cinderella and her prince lived happily ever after. और Cinderella और उसके प्रिंस जो उसका राजकुमार था वो खुशी खुशी रहने लगे। तो स्टूडेंट्स, कैसी लगी आपको ये स्टोरी? थी ना बहुत ही इंटरेस्टिंग। और इस स्टोरी से आप लोगों ने क्या सीखा? जैसे कि Cinderella बहुत ही दयालु लड़की थी, बहुत ही अच्छे हृदय वाली लड़की थी, हम्म, सबका भला करती थी, किसी से नफरत नहीं करती थी। हमें भी उसी तरह अपने स्वभाव को बहुत ही मृदु बनाना चाहिए, बहुत ही दयालु स्वभाव बनाना चाहिए, किसी से नफरत नहीं करनी चाहिए। हम्म, तो Cinderella को आखिर में वो सब कुछ मिला जो उसको चाहिए था या जो उसके लिए था। Cinderella बहुत ही प्यारी और सुंदर लड़की थी, फिर भी उसकी सौतेली माँ और उसकी सौतेली बहनें उससे नौकरों जैसा बर्ताव करती थी। परंतु Cinderella ने कभी इस बात का बुरा नहीं माना, है ना? और अपनी सच्चाई, अपने भोलेपन, है ना, अपने अच्छे हृदय के कारण बड़ी माँ उससे बहुत प्रसन्न हुई और उसको शाही नृत्य में भी भेजा, उसकी मदद की और प्रिंस से उसकी शादी भी हो गई। तो I hope आप सभी को स्टोरी बहुत ही अच्छी लगी होगी। आप लोग इस स्टोरी को अच्छे से पढ़ेंगे, हम्म, और जो भी वर्ड्स आपको डिफ़िकल्ट लगेंगे उन्हें आप लिख लेना, वो सारे वर्ड्स विद मीनिंग आपको सेंड कर दिए जाएँगे। अ, इस, इस चैप्टर से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन आंसर है, इन्हें भी आप नोट डाउन कर लीजिएगा और खुद सॉल्व भी करने की कोशिश कीजिएगा। कोई डिफ़िकल्टी हो तो उसके लिए इसके आंसर भी आपके व्हाट्सएप नंबर पे सेंड कर दिए जाएँगे। क्वेश्चंस के साथ ही कुछ ग्रामेटिकल क्वेश्चन भी हैं। स्टोरी को पढ़ के आप इसे खुद ही सॉल्व करेंगे। फिल इन द ब्लैंक्स है और कुछ डिफरेंसेस टाइप क्वेश्चन भी है सेंटेंस बनाने के लिए, इन्हें भी आप देख लीजिएगा और बनाइएगा। फिर ग्रामेटिकल कुछ कंपोजिशन टाइप क्वेश्चन है, इन्हें भी आप अच्छे से पढ़ के सॉल्व कीजिएगा, ठीक है। तो पढ़िए और स्टोरी को एंजॉय कीजिए।